Hello everyone, welcome to iqtab. So आज हम indian polity Laxmikant का चैप्टर 4 जो कि है Preamble of the constitution को डिस्कस करेंगे। ऑलरेडी इस चैप्टर का पार्ट 1 कल अपलोड हो चुका है। कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम्स के कारण उस वीडियो में रिकॉर्डिंग स्टॉप होने के कारण बहुत कम टॉपिक्स को डिस्कस कर पाई। साथ ही साथ चैप्टर 3 के जो MCQs के सोल्यूशंस थे वो भी आपको उस वीडियो में देखने को नहीं मिलेंगे। तो इस पार्ट 2 में मैंने उन सारे MCQs के सोल्यूशंस को रखा है। साथ ही साथ जो मेंस का एक क्वेश्चन दिया था उसका भी सोल्यूशन आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा। सो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। कल हमने कुछ टर्म्स डिस्कस की थी प्रियम्बल में जो कि इंक्लूडेड है, जो बताती है कि जो इंडिया स्टेट जो है उसका नेचर कैसा है, ठीक है। तो पहला हमने डिस्कस किया था सोवरेन के बारे में, दूसरा सोशलिस्ट, तीसरा सेक्युलर। I hope आपको ये सारी टर्म्स का मतलब अच्छे से समझ में आ गया होगा। कोई भी डाउट होगा आप कमेंट बॉक्स में पूछिएगा। आज हम फोर्थ टर्म जो है डेमोक्रेटिक उसको डिस्कस करेंगे। सबसे पहला है डेमोक्रेसी क्या होती है, ठीक है। डेमोक्रेसी वो होती है जहाँ पे पावर जो होती है लोगों के पास होती है, ठीक है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं जहाँ पे मेन पावर जो होती है किसके पास होती है, जनता के पास होती है। अब बेसिकली डेमोक्रेसी आपको दो तरह की नज़र आएगी, एक तो होती है डायरेक्ट और दूसरी होती है इनडायरेक्ट, ठीक है। यानी आप कह सकते हैं डायरेक्ट डेमोक्रेसी में जो पावर होती है पीपल के पास उसे डायरेक्टली उसको बेसिकली होल्ड करके रखते हैं, ठीक है। और डायरेक्ट डेमोक्रेसी आपको कहाँ देखने को मिलेगी, स्विट्ज़रलैंड में। यानी कि स्विट्ज़रलैंड बेसिकली एक ऐसा कंट्री है, इसके अलावा और भी आपको कंट्रीज़ मिलेंगी जहाँ पे आपको डायरेक्ट डेमोक्रेसी देखने को मिलेगी, ठीक है। डायरेक्ट डेमोक्रेसी आप देख सकते हैं कि ज़रूरी नहीं है इसका कुछ एक पैरामीटर होता है कि उस कंट्री की पॉपुलेशन कम होनी चाहिए, लिटरेट होनी चाहिए। हाँ, ये एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है, बट कई बार ऐसा होता है कि कुछ चीज़ें ना होने के बावजूद भी जो है वहाँ पर डायरेक्ट डेमोक्रेसी अचीव कर सकते हैं, ठीक है। बट मेन चीज़ क्या है इसके पीछे का कि डायरेक्ट डेमोक्रेसी आप वहीं देख सकते हो ज़्यादातर जहाँ पे लोग बेसिकली इतने ज़्यादा जागरूक होते हैं, जो अपने उस पावर को अच्छे से यूज़ करना जानते हैं, ठीक है। क्योंकि आप यहाँ पे देख सकते हो पावर बेसिकली जनता के हाथ में है, जनता चाहे तो अपने अकॉर्डिंग हर एक डिसीज़न को ले सकती है, ठीक है। और जनता ने बेसिकली जिन बेसिकली लेजिस्लेचर को चुन के भेजा है, वोट दे के बेसिकली भेजा है पार्लियामेंट में, जैसे कि हम स्विट्ज़रलैंड की बात करते हैं तो वहाँ पे वो मेंबर्स बेसिकली जो है किस तरीके से काम कर रहे हैं, अगर वो अच्छे से काम नहीं कर रहे तो उनके खिलाफ कुछ एक्शन लेना है, हर एक चीज़ की पावर जो है जनता के पास डायरेक्टली होती है, ठीक है। नेक्स्ट है डायरेक्ट डेमोक्रेसी में आप देखोगे कुछ टर्म्स आती हैं, तो ये चार टर्म आपको देखने को मिलेगी। तो पहला है आपका रेफरेंडम, दूसरा है इनिशिएटिव, तीसरा रिकॉल, चौथा प्लेबिसाइट। तो सबसे पहला टर्म है रेफरेंडम। रेफरेंडम का मतलब होता है कि एक ऐसा प्रोसीजर है जहाँ पे प्रपोज्ड लेजिस्लेचर जो होती है उस कंट्री की, वो क्या करती है, कोई भी मान लो उससे पॉलिटिकल डिसीजन लेना है अपनी जनता के लिए, ठीक है, तो वो क्या करेगी, उस डिसीजन को जनता के सामने रख देगी और उसके बाद वो उस पर वोटिंग करवाएगी, ठीक है। तो जनता जिस हिसाब से उसे लगेगा कि हाँ जो भी बिल आया है या फिर जो भी ये पॉलिटिकल डिसीजन जो लिया जा रहा है अगर उनके हक में है तो वो उसको अपनी हाँ के तौर पर वोट देंगे, अगर जिसको लगता है सही नहीं है वो उस हिसाब से वोट देगा, ठीक है। तो जो भी मेजॉरिटी में जो भी डिसीजन निकल के आएगा, चाहे वो हाँ में हो या ना में हो, उसके अकॉर्डिंग फिर उस बेसिकली डिसीजन को आगे इंप्लीमेंट किया जाएगा। तो आप देख सकते हो डायरेक्ट डेमोक्रेसी में कितनी पावर होती है यहाँ पे लोगों के पास, ठीक है, कि मतलब जो भी लॉ आ रहा है आप देख सकते हो जनता से पहले पूछा जाता है, अगर यहाँ पे जनता हाँ करेगी तभी जाके उसे इंप्लीमेंट कर सकते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट आता है इनिशिएटिव। इनिशिएटिव एक ऐसा तरीका होता है जहाँ पे लोग जो होते हैं खुद एक लॉ बनाते हैं और लॉ बनाने के बाद वो लेजिस्लेचर के पास जाते हैं और बोलते हैं आप इसे इम्प्लीमेंट कर दो, यानी कि लोग खुद लॉ बना रहे हैं। सोच सकते हो, यानी आपस में लोगों के बीच इतनी अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए, इतनी समझ होनी चाहिए पॉलिटिक्स को लेके, तभी ये चीज़ पॉसिबल है, ठीक है। नहीं तो आज के टाइम पे अगर इंडिया में देख लो, हालांकि इंडिया में अब आपको इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी दिखेगी, बट क्योंकि डायरेक्ट डेमोक्रेसी एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल माना जाता है, बट इंडिया में इसे इंप्लीमेंट करना भी थोड़ा सा मुश्किल है। क्यों? Because एक तो यहाँ के लोगों के बीच में इतनी यूनिटी नहीं है, पॉलिटिक्स को लेके कुछ लोग चीज़ों को समझते हैं और कुछ लोग नहीं समझ पाते, इसलिए इसे अचीव कर पाना अभी के लिए मुश्किल है। नेक्स्ट आपको देखिएगा रिकॉल। रिकॉल एक ऐसा मेथड होता है जहाँ पे जो वोटर्स होते हैं, यानी जो लोग होते हैं, वो अपने रिप्रेजेंटेटिव को, यानी जिन्होंने उन्होंने भेजा है, ठीक है, उनको वो रिमूव कर सकते हैं उनके एक्सपायरी होने से पहले, ठीक है। मान लो आप मतलब उन्होंने वोटर्स ने अपना रिप्रेजेंटेटिव भेजा, भेजने के बाद मान लो उसका टेन्योर जो था 5 साल का था, जिस हिसाब से वहाँ की मतलब बेसिकली गवर्नमेंट होगी, कहीं पे 5 साल कहीं पे 4 साल, उसके अकॉर्डिंग मान के चल लेते हैं। तो अगर उसका टर्म एक्सपायर होने से पहले ये पावर है जनता के पास कि वो उसको वहाँ से हटा सकती है। कब हटा सकती है? जब उसने अपनी ड्यूटीज़ परफॉर्म करने में फेल हो गया हो, ठीक है। यानी आप सोच सकते हैं जो भी रिप्रेजेंटेटिव वहाँ पर बैठ रहा है उसे सिर्फ जनता के लिए ही काम करना है। उसके माइंड में ये होना चाहिए कि कल को मैं अच्छे से परफॉर्म नहीं कर पाया तो ये लोग जिन्होंने मुझे यहाँ पर बिठाया है वो लोग इस रिकॉल मैथड के थ्रू मुझे वापस से हटा भी सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है प्लेबिसाइट। एक ऐसा मेथड होता है जहाँ पे ओपिनियन लिया जाता है इंडियंस पीपल का और any issue of public importance, यानी कि वो इशू बेसिकली पब्लिक इंपॉर्टेंस के लिए होना चाहिए, ठीक है। और ज़्यादातर इसको बेसिकली यूज़ किया जाता है टेरिटोरियल डिस्प्यूट को सॉल्व करने के लिए, ठीक है। यानी अगर मान लो कोई एक ऐसी जगह है, कोई एक ऐसी टेरिटरी है जहाँ पे बेसिकली दो लोगों का डिस्प्यूट चल रहा है, अब वहाँ की जनता से बेसिकली प्लेबिसाइट के थ्रू पूछा जाएगा कि आपको किस एरिया में रहना, अगर आप यहाँ पर रहना चाहते हो या नहीं रहना चाहते, ठीक है। तो ये बेसिकली यूज़ किया जाता है। तो आप देख सकते हैं ये चारों मेथड किसके अंदर आते हैं, डायरेक्ट डेमोक्रेसी के अंदर। नेक्स्ट हम बात करते हैं इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी। इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी में आप समझ सकते हैं कि इंडिया एक इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी है, यानी यहाँ पे पावर तो लोगों के पास है पर वो पावर आपको डायरेक्टली नहीं दिखेगी। यानी क्या होता है बेसिकली, जैसे मान लो इंडिया है, कोई भी एक पर्सन क्या करेगा, जब वोट देगा तो वो अपने रिप्रेजेंटेटिव को चुनेगा, ठीक है। तो एक बार आप यहाँ पे समझाती हूँ कि मान लो एक लोग है, ठीक है, एक पर्सन है, इसने मान लो एक इलेक्शन में पार्टिसिपेट किया और अपना वोट दिया। जब उसने वोट दिया तो उसने अपने एक रिप्रेजेंटेटिव को चुन लिया, ठीक है। तो इस रिप्रेजेंटेटिव क्या करेगा, ये इस पीपल के बिहाफ में जाके, ठीक है, पार्लियामेंट के अंदर बैठेगा और वहाँ पे लोगों के लिए क्या बनाएगा, लॉ बनाएगा, ठीक है। तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे पीपल के पास डायरेक्ट पावर नहीं है। अगर मान लो कल को ये रिप्रेजेंटेटिव जो चुन के आया है, ठीक है, बेसिकली इलेक्ट होके आया है, लोगों ने बेसिकली इसको वोट दे के बेसिकली चुना है, तो कल को अगर ये मान लो अपनी ड्यूटी परफॉर्म नहीं कर पाया तो जो पावर है इसको यहाँ से हटाने की वो जनता के पास नहीं होती, ठीक है। यानी अगर मान लो ये 5 साल तक इलेक्ट रहेगा, ठीक है, तब तक इसको कोई हटा नहीं सकता। हाँ, 5 साल बाद अगर फिर से इलेक्शन होंगे तो फिर से चांस आता है पीपल के पास कि वो चाहे तो इसको हटा सकते हैं, ठीक है। तो आप देख सकते हो यहाँ पर जो लॉ बनाया जा रहा है साथ ही साथ जो लॉ बनाया जाता है इस रिप्रेजेंटेटिव के द्वारा, ठीक है, वो इस लॉ को बनाने के बाद जनता से नहीं पूछता, ठीक है। जैसे आपको डायरेक्ट डेमोक्रेसी में देखने को मिलेगा वैसा यहाँ पे बिल्कुल नहीं होता। साथ ही साथ जो भी लॉ बनाया जाएगा वो केवल और केवल इस रिप्रेजेंटेटिव के द्वारा ही बनाया जाएगा, ठीक है। जैसे कि हम बात करते हैं डायरेक्ट डेमोक्रेसी में इनिशिएटिव नाम का एक मेथड होता है जहाँ पे जनता भी लॉ बना सकती है और डायरेक्टली लेजिस्लेचर को बोल सकती है कि आप इसे इंप्लीमेंट करो, ठीक है। बट यहाँ पे देख सकते हैं जनता के पास ऐसी कोई भी मेथड या फिर ऐसी कोई पावर नहीं होती कि वो खुद से लॉ बनाए, ठीक है। तो ये सबसे बड़ा डिफरेंस है डायरेक्ट डेमोक्रेसी और इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी में, कि इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी में बेसिकली जो पावर होती है जनता के पास तो है, बट वो पावर कैसे इनडायरेक्ट है, जो लॉ बनाया जा रहा है वो इस रिप्रेजेंटेटिव के द्वारा बनाया जा रहा है, ठीक है, जो कि बेसिकली कल को उसको अच्छे से इंप्लीमेंट करे या ना करे उसका बेसिकली 5 साल बाद ही उसका रिजल्ट देखने को मिलता है, ठीक है। यानी 5 साल तक उसे कोई हटा नहीं सकता वहाँ से। तो यहाँ तक समझ में आ गया कि इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी को हम रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी भी कहते हैं, ठीक है। अब सबसे पहले हम बात करते हैं डेमोक्रेसी की, रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी की। तो रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी दो तरह की होती है, एक पार्लियामेंट्री और एक प्रेसिडेंशियल। पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी जो आपको इंडिया में देखने को मिलेगी जहाँ पे पार्लियामेंट के पास ज़्यादा पावर होती है, एंड प्रेसिडेंशियल डेमोक्रेसी आपको कहाँ देखने को मिलेगी, यूएसए में, जहाँ पे आपको मेन पावर वहाँ के प्रेसिडेंट के पास होती है, ठीक है। तो पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी के क्या क्या फीचर्स हैं? पहला कि the executive is responsible to the legislature for all it policies and action, ठीक है। तो जैसे कि हम बात करते हैं पार्लियामेंट होता है, वहाँ पे एक लेजिस्लेचर होता है और एक एग्जीक्यूटिव होता है, ठीक है। इन्हीं लेजिस्लेचर्स में से कुछ लोगों को चुनकर बेसिकली एग्जीक्यूटिव बना दिया जाता है उन्हें, ठीक है। यानी लॉ तो ये भी बनाएंगे ये भी बनाएंगे, बट ये एग्जीक्यूट भी करेंगे, ठीक है। और यहाँ पे जब बात की जा रही है रिस्पॉन्सिबल की, यानी एग्जीक्यूटिव कुछ भी काम करेगा तो उससे लेजिस्लेचर को इन्फॉर्म करना पड़ेगा, या फिर लेजिस्लेचर बेसिकली क्वेश्चंस पूछ सकते हैं एग्जीक्यूटिव से कि आपने ऐसा किया तो क्यों किया, ठीक है। यानी कि उसे हर एक चेक एंड बैलेंस है, एक तरह का चेक एंड बैलेंस है, ताकि कोई भी अपना अपने हिसाब से काम ना कर सके, ठीक है। कहीं एग्जीक्यूटिव अपने हिसाब से कुछ भी कर रहा हो, लेजिस्लेचर को जवाब नहीं दे रहा हो, तो ये भी नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ये आपका पार्लियामेंट्री सिस्टम में देखने को मिलेगा। दूसरा यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी, यानी जहाँ पे एक पर्टिकुलर एज के बाद, यानी हमारे कंट्री में 18 ईयर्स डिसाइड कर रखा है कि 18 ईयर्स से ऊपर आपको कोई भी मैन हो या वुमेन हो, उन सभी को बेसिकली वोट डालने का अधिकार है। नेक्स्ट फीचर है पीरियोडिक इलेक्शंस, ठीक है। पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी में आपको हर बार मतलब एक पर्टिकुलर पीरियड के बाद आपको इलेक्शंस देखने को मिलेंगी। नेक्स्ट है रूल ऑफ लॉ, कि यहाँ पे बेसिकली लॉ का रूल चलता है, ठीक है, यानी जो लॉ में लिख दिया जाता है उस हिसाब से जो है काम किया जाता है। नेक्स्ट है इंडिपेंडेंस होती है जुडिशरी की। तो जैसे कि हमने बात की, तो जुडिशरी में जो भी काम करते हैं जजेस, उनको कोई भी आंसर नहीं देना पड़ता पार्लियामेंट में जो लेजिस्लेचर बैठे हैं उनको, ठीक है, वो अपने हिसाब से काम कर सकते हैं। उनका टेन्योर भी आप देख सकते हो फिक्स्ड होता है, सो that उनको उनकी इंडिपेंडेंसी को कोई हर्ट ना करे, ठीक है। साथ ही साथ डिस्क्रिमिनेशन नहीं होता किसी भी ग्राउंड पे, ये भी दर्शाता है कि हमारे पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी का फीचर है ये।
ठीक है। अब मेन चीज़ है यहाँ पे कि कुछ सर्टेन ग्राउंड्स में आप डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकते, ठीक है। यानी उन पर्टिकुलर ग्राउंड अगर कुछ होगा तो वहाँ पे किसी भी पर्सन के साथ कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया जाएगा। उसके अलावा कुछ भी ऐसा होता है तो वहाँ पे डिस्क्रिमिनेट कर सकती है गवर्नमेंट, ठीक है। तो कुछ ऐसे ग्राउंड्स कौन कौन से हैं, जैसे आपका रिलीजन हो गया, रेस हो गया, कास्ट हो गया, सेक्स हो गया, डिसेंट हो गया, प्लेस ऑफ बर्थ हो गया। तो ये कुछ ऐसे पैरामीटर्स हैं जहाँ पे किसी भी पर्सन के साथ कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकते। तो ये सारे फीचर्स के क्या शो करते हैं कि पार्लियामेंट्री रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी को। नेक्स्ट पॉइंट है कि political democracy can not last unless there is lies at a base of social democracy. यानी कि अगर मान लो आपका नीचे यानी बेस में अगर आपका सोशल डेमोक्रेसी है और उसके ऊपर पॉलिटिकल डेमोक्रेसी खड़ा है, तब तक वो अच्छे से रह सकता है। यानी अगर बेस में सोशल डेमोक्रेसी जब तक नहीं होगा तब तक पॉलिटिकल डेमोक्रेसी का टिक पाना नामुमकिन होता है, ठीक है। अब मेन चीज़ है सोशल डेमोक्रेसी क्या चीज़ है। तो सोशल डेमोक्रेसी में आपको तीन चीज़ें दिखाई देंगी। सबसे पहला है लिबर्टी, दूसरा है इक्वालिटी एंड तीसरा है फ्रेटर्निटी, ठीक है। तो लिबर्टी बेसिकली क्या होती है, एक तरीके से कह सकते हैं कि लिबर्टी एक ऐसा मतलब एक ऐसा टर्म होता है जहाँ पे कोई भी इंडिविजुअल कोई भी एक्टिविटीज़ कर सकता है, उस एक्टिविटीज़ को करने के लिए उसे रोका नहीं जाएगा, ठीक है। यानी उसको आज़ादी है कुछ भी करने की, ठीक है। बट याद रखना ये कुछ भी करने की का मतलब ये नहीं होता कि उसमें कोई रिस्ट्रिक्शंस ना हो, ठीक है। और क्या रिस्ट्रिक्शंस है बेसिकली वो हम लिबर्टी वाले टॉपिक में जो कि इसी वीडियो में है हम उसको डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो मेन चीज़ क्या है कि जो लिबर्टी है साथ साथ इक्वालिटी है जहाँ पे हर किसी को इक्वल माना जाता है, फ्रेटर्निटी जहाँ पे बेसिकली भाईचारे की बात की जाती है, ये तीनों मिलके बेसिकली एक तरह का सोशल डेमोक्रेसी बनाते हैं। और जब तक ये सोशल डेमोक्रेसी स्ट्रॉन्ग नहीं होगा तब तक पॉलिटिकल डेमोक्रेसी को अचीव करना मुश्किल है, ठीक है। और साथ ही साथ हमें याद रखना है कि तीनों चीज़ें जो है ट्रिनिटी की तरह फॉर्म होनी चाहिए। मतलब अगर मान लो लिबर्टी है और ये दोनों चीज़ नहीं है तो भी सोशल डेमोक्रेसी नहीं अचीव हो सकती। इक्वालिटी है बट लिबर्टी और फ्रेटर्निटी नहीं है तो भी पॉसिबल नहीं है। लिबर्टी इक्वालिटी नहीं है बट फ्रेटर्निटी है तो भी पॉसिबल नहीं है, ठीक है। यानी इन तीनों का एक साथ होना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है डेमोक्रेसी को अचीव करने के लिए, ठीक है। अब मैं एग्जाम्पल के साथ समझाती हूँ। फॉर एग्जाम्पल मानो कोई पर्सन है, ठीक है, जिसके पास इक्वालिटी नहीं है बट उसको लिबर्टी दे रखी है, ठीक है। तो यानी कि अगर मान लो एक पर्सन जो कि आपको रिच मिलेगा और एक पुअर पर्सन मिलेगा, ठीक है, तो इनके बीच में आप देखोगे कोई इक्वालिटी नहीं है, यानी एक अमीर है और एक दूसरा गरीब है, बट इन्हें लिबर्टी है कुछ भी करने की। इस केस में आप समझ सकते हो जो एक गरीब इंसान है, मान लो ये पुअर है और ये रिच है, ठीक है, तो अगर मान लो इन दोनों को एक साथ खड़ा कर दिया जाए तो जो रिच पर्सन होंगे, हालांकि इनकी पॉपुलेशन बहुत कम होगी, और जो पुअर पीपल्स होंगे उनकी पॉपुलेशन ज़्यादा होगी, तो हम कह सकते हैं कि कुछ ऐसे लोग होंगे जो अपनी सुपरमेसी यानी अपनी पावर को ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं। और ऐसा जब भी होगा तो डेमोक्रेसी आपको लगता है वहाँ पे आ पाएगी? बिल्कुल नहीं आ पाएगी, क्योंकि डेमोक्रेसी का मतलब ही है जहाँ पे हर एक इंसान इक्वल होना चाहिए, कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए, ठीक है।
इसे एक एग्जाम्पल से भी समझ सकते हैं। अगर मान लो एक अमीर इंसान एक ऐसा लॉ लेके आता है कि इस पर्टिकुलर टाइम से इस पर्टिकुलर टाइम तक रोड पे आपको एक भी पुअर पीपल चलता हुआ ना दिखे, ठीक है, तो क्या होगा, सिर्फ अमीर अपने अपना हिसाब से जो है काम करते रहेंगे, पर जो गरीब जनता है वो हमेशा सफ़र करेगी, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि भले इनको लिबर्टी दे रखी है, बट एक गरीब इंसान वैसे ही अगर आपको पता चल जाए कि आपका सामने एक अमीर इंसान है तो एक गरीब बेचारा बोल ही नहीं पाता, भले उसके पास कितनी भी लिबर्टी क्यों ना हो, because उनके माइंड में यही सब चलता रहता है कि यार हम लोग तो इक्वल ही नहीं है, जब हम लोग इक्वल नहीं है तो मैं कैसे अपनी लिबर्टी शो करूँ, ठीक है। तो इस केस में आपका सोशल डेमोक्रेसी ही खत्म हो जाएगा अगर आपने इक्वालिटी नहीं दी, ठीक है। सेकेंड एग्जाम्पल से समझते हैं, अगर मान लो आपने इक्वालिटी दे दी पर लिबर्टी नहीं दी, ठीक है, यानी वो अमीर इंसान और गरीब इंसान ऐसा कुछ नहीं है, दोनों के दोनों कैसे है, इक्वल है, ठीक है। तो इस केस में भले ये दोनों इक्वल क्यों ना हो जाएं, बट वो कुछ कर नहीं सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि उनके पास कोई लिबर्टी नहीं है। यानी कि अगर मान लो कुछ भी वो ऐसा करते हैं जो सरकार के विरुद्ध है तो सरकार उनके साथ कुछ गड़ा मतलब कुछ एक्शन ले सकती है ना। तो यानी कि उन्हें हमेशा डर बना रहेगा कि यार हम ये नहीं कर सकते, कहीं सरकार हमारे साथ बेसिकली हमें जेल में ना बंद कर दे, ये ना कर दे, ठीक है। तो यानी कि आप देख सकते हैं कि इन दोनों का एक साथ होना कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है डेमोक्रेसी के लिए, ठीक है। अब हम बात करते हैं फ्रेटर्निटी। तो फ्रेटर्निटी तो बेसिकली तभी होगी ना जब आपके पास लिबर्टी भी होगी, इक्वालिटी भी होगी, कि आप एक दूसरे के साथ कैसे भाईचारा बना के रखते हैं, कितने अच्छे से रहते हैं, वो डिपेंड करता है कि आप पहले इक्वल हो, ठीक है। आपके मन में ये होना चाहिए ना कि सामने वाला भी मेरी तरह इक्वल है। साथ ही साथ आपके पास लिबर्टी होनी चाहिए कुछ भी करने की, ठीक है, तभी तो आप एक फ्रेटर्निटी को बना पाओगे, यानी भाईचारे की जो भावना आपके मन में तभी आ पाएगी, ठीक है। तो इन सबसे आप समझ सकते हो कि इन तीनों का साथ में होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है सोशल डेमोक्रेसी के लिए। अगर सोशल डेमोक्रेसी आपकी स्ट्रांग होगी तो ऑटोमेटिकली आपकी पॉलिटिकल डेमोक्रेसी क्या हो जाएगी, स्ट्रांग हो जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट है कॉन्स्टिट्यूशन बेसिकली क्या कहता है। कॉन्स्टिट्यूशन कहता है, नेक्स्ट है हमारा कॉन्स्टिट्यूशन भी इस बात की बात करता है कि एगैलिटेरियन सोशल ऑर्डर बेसिकली होना बहुत ज़रूरी है। इससे क्या होगा, हर एक सिटीज़न को एक social, economic and political justice मिलेगा, ठीक है। यानी कि अगर उनको उनके साथ कोई भी अन्याय नहीं होगा, जस्टिस मिलेगा सोशली भी, इकोनॉमिकली भी, पॉलिटिकली भी, ठीक है। और जो बेसिकली डेमोक्रेसी का सबसे बड़ा एक मूल सिद्धांत होता है, ठीक है। और हम बाद में आपको रिपब्लिक के बारे में भी डिस्कस करेंगे कि रिपब्लिक का मतलब बेसिकली क्या है, ठीक है। तो अब हम आगे चलते हैं। I hope आपको ये डेमोक्रेसी का जो पॉइंट्स मैंने डिस्कस करें आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट आप देख सकते हैं कि जो पॉलिटिकल डेमोक्रेसी वाली बात थी कि तीनों के बीच में, चाहे लिबर्टी हो, इक्वालिटी, फ्रेटर्निटी के बीच में क्या कोरिलेशन होना ज़रूरी है, ठीक है। ये बात आपके BR Ambedkar ji ने की थी। और कॉन्स्टिट्यूशन में बेसिकली किस तरीके की बात की, एगैलिटेरियन सोसाइटी की, ये बात सुप्रीम कोर्ट ने ऑब्जर्वेशन में दी थी, कब, 1997 में। नेक्स्ट आपका है रिपब्लिक। रिपब्लिक में हम देखेंगे कि डेमोक्रेटिक polity में रिपब्लिक बेसिकली क्या होता है। बेसिकली दो चीज़ें होती है, एक रिपब्लिक होता है, एक मोनार्क होता है। मोनार्क बेसिकली जहाँ पे हेड ऑफ the state जो होता है आपका या तो क्वीन होगा या किंग होगा। एक तरह का हेरिडेटरी पोजीशन इंजॉय करते हैं, यानी पहले पिताजी बने राजा, फिर उनका बेटा बनेगा राजा, फिर बेटे का बेटा बनेगा राजा। ये चीज़ बेसिकली पीढ़ी दर पीढ़ी चलती रहती है, ठीक है।
इंडिया में तो ये पहले हुआ करता था जब बेसिकली प्रिंसली स्टेट एग्जिस्ट करते थे, बट क्योंकि इंडिपेंडेंस के बाद हमने अपना डेमोक्रेसी को चुना, रिपब्लिक को चुना, ठीक है। बट ब्रिटेन आपको देखने को मिलेगा, वहाँ पे अभी भी आपको मोनार्की देखने को मिलती है, ठीक है। रिपब्लिक की बात करें तो यहाँ पे जो हेड होता है स्टेट का, यानी कि हम प्रेसिडेंट की बात करते हैं, या तो वो डायरेक्टली इलेक्टेड होना चाहिए या फिर इनडायरेक्टली इलेक्टेड होना चाहिए फिक्स टर्म के लिए, ठीक है। अब हम यूएसए की बात करें तो यूएसए में जो प्रेसिडेंट होता है वो डायरेक्टली इलेक्टेड होता है वहाँ की जनता के द्वारा, ठीक है। बट इंडिया में क्या होगा, इनडायरेक्टली इलेक्टेड होता है और टाइम पीरियड क्या होता है, 5 ईयर्स, यानी एक बार में अगर वो इलेक्ट हो गए तो 5 साल तक रहते हैं, अनलेस एंड अनटिल अगर कुछ अदर सर्कमस्टांसेस ना हो, जैसे कि उनकी पोजीशन से उन्हें हटा देना, इम्पीचमेंट कर देना, या फिर उनका मृत्यु हो जाना, ऑफिशियल मतलब जब भी वो काम कर रहे हैं उस दौरान उनकी मृत्यु हो जाना, ठीक है, तो उस केस की अलग बात है। बट अगर वो एक बार अपॉइंट हो गए तो 5 साल तक वहीं पर बने रहते हैं। अब मेन चीज़ क्या होता है रिपब्लिक का कि यहाँ पे जो पॉलिटिकल सोवरेनिटी जो होती है पीपल के पास होती है, यानी पावर आपको जनता के हाथों में देखने को मिलेगी, ना कि एक सिंगल इंडिविजुअल के पास, ठीक है, जैसे कि किंग। तो हम इसको ऐसे समझ सकते हैं जैसे कि हम जानते हैं पुराने टाइम पे जब राजा महाराजा होते थे तो उनके अकॉर्डिंग चीज़ें चलती थी, जैसा लॉ वो लेके आएंगे इस तरह का लॉ बेसिकली पास होगा, ठीक है। अगर मान लो अगर एक इंसान को इतनी ज़्यादा पावर दे दी जाए तो हो सकता है कि एक पल में वो आपके लिए कुछ अच्छा कर दे, ठीक है। जैसे मान लो अगर राजा ने किसी एक प्रजा को खुश होकर कोई लैंड ग्रांट में दे दी खुशी खुशी, बट अगले दिन मान लो उससे कुछ ऐसा हो गया या फिर राजा ने अपने हिसाब से ऐसा सोच लिया तो उसने वो जो ग्रांट दी गई थी लैंड उसने वापस ले ली और उसे जेल में बंद कर दिया। अब वो बेचारा पर्सन यही सोच रहेगा कि हमने बेसिकली किया क्या है। तो यहाँ पे क्या होता है, चांसेस होते हैं कि जो एक इंडिविजुअल जब इतने सारे फैसले लेता है तो वो अपनी आर्बिट्री पावर को ना यूज़ कर ले, ठीक है। साथ ही साथ, ठीक है, पावर तो पीपल के पास होने के साथ साथ कोई भी प्रिविलेज क्लास यहाँ पे उनके साथ कुछ भेदभाव नहीं होता, ठीक है। तो यहाँ पे प्रिविलेज क्लास आपको एब्सेंस दिखती है, यानी कि सारे के सारे सिटीजन्स जो हैं वो पब्लिक ऑफिसेज में जा सकते हैं बिना किसी डिस्क्रिमिनेशन के। यानी कि जितने भी गवर्नमेंट ऑफिसेज हैं वहाँ पे ऐसा तो नहीं है कि कुछ ही सेक्शन के लोग ही वहाँ पे एंटर कर सकते हैं, जबकि ये सभी के लिए खुला है। It means क्या है, ये रिपब्लिक शो करता है, ठीक है। अब मेन चीज़ ये है कि हमारी जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें आपको रिपब्लिक भी देखने को मिलेगा और डेमोक्रेसी भी देखने को मिलेगा, ठीक है। तो अगर हम बात करें रिपब्लिक की और डेमोक्रेसी की तो आपको इन दोनों में ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा। क्यों? Because Republic के अंदर ऑलमोस्ट सारे ही चीज़ें हम कवर कर चुके हैं जो डेमोक्रेसी के अंदर आती हैं, ठीक है। यानी डेमोक्रेसी क्या कहती है कि इक्वल होनी चाहिए सब, सभी को इक्वल राइट होना चाहिए, कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए। और रिपब्लिक भी यही कहता है कि सारी की सारी पावर जो है बेसिकली लोगों के हाथ में होनी चाहिए ताकि वो खुद से उस पावर का यूज़ करें, उनके साथ कोई डिस्क्रिमिनेशन ना हो, ठीक है। तो आप देख सकते हैं इस चीज़ के ऊपर काफ़ी ज़्यादा डिबेट चली थी हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में जब कॉन्स्टिट्यूशन को बनाया जा रहा था, ठीक है। तो हुआ ये था जब कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली में जब कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स बैठे थे, उन्होंने जब इस बात में बात मतलब इस विचार किया कि जो रिपब्लिक वर्ड है और जो डेमोक्रेटिक वर्ड है इन दोनों में तो ज़्यादा कोई डिफरेंस नहीं है। और अगर हम फ्रेंच कंट्री की बात करें, फ्रांस की बात करें, तो फ्रांस ने भी अपने रिपब्लिक और डेमोक्रेसी को कोई मतलब अलग से कोई जगह नहीं दी है।
यानी कि फ्रांस के कॉन्स्टिट्यूशन में आप देखोगे तो उनका रिपब्लिक का मतलब ही डेमोक्रेसी है और डेमोक्रेसी का मतलब ही रिपब्लिक है, ठीक है। तो दोनों वर्ड्स को वो इंटरचेंजेबली यूज़ करते हैं, बट हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में रिपब्लिक और डेमोक्रेसी को दोनों को एक अलग पोजीशन दी गई है। तो ऐसा क्यों हुआ, क्या फैक्टर्स थे, वो हम जानने की कोशिश करेंगे। ये चीज़ आपको बेसिकली laxmikanth में नहीं देखने को मिलेगी, ये एक अलग से एनालिसिस बेसिकली किया गया है इस टॉपिक के ऊपर, तो वो चीज़ मैं आपके साथ डिस्कस करूँगी, ठीक है। तो यहाँ पे हम कुछ ऐसे पॉइंट्स देखते हैं जहाँ पे मैं आपको समझाना चाहती हूँ कि क्यों रिपब्लिक और डेमोक्रेसी को अलग अलग चीज़ अलग अलग बेसिकली जगह दी है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, ठीक है। अगर हम बात करें रिपब्लिक की, तो रिपब्लिक बेसिकली माना जाता है कि इंडिया की जो पॉलिटिकल आइडेंटिटी है उसका इंटीग्रल पार्ट है, ठीक है। यानी कि इंडिया की जो पॉलिटिकल आइडेंटिटी है उसमें रिपब्लिक आपको सिर्फ कहने को नहीं बोला जाता कि हम रिपब्लिक है रिपब्लिक है, नो, इसकी एक वैल्यू होती है, ठीक है। यानी हम इसे समझते हैं कि ये रिपब्लिक है क्यों, because power यहाँ पे लोगों के पास दी गई है, ठीक है। जबकि आप मोनार्की से इसे डिफ्रेंशिएट करोगे तो मोनार्की में हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है जहाँ पे रूल होता है एक इंसान का, और वहाँ पे बेसिकली माना जाता है कि वन पर्सन जब रूल करता है तो सारी की सारी पावर जो होती है उसी पर्सन के पास आ जाती है, बाकी जो बचे हुए लोग होते हैं उन्हें सब्जेक्ट्स की तरह ट्रीट किया जाता है, ठीक है। ना ही उनसे पूछा जाता है कि वो आपके लिए क्या सही है क्या गलत है, ना ही उनके पास इतने सारे राइट्स दिए जाते हैं। और ये चीज़ हमने डिस्कस कर ली कि जिस तरह से हेरिडिटी रूल आपको देखने को मिलेगा महाराजाओं का, और मॉडर्न सोसाइटी में देखो तो आजकल डिक्टेटरशिप काफ़ी ज़्यादा चल रही है। मोस्ट ऑफ the countries आपको दिखेगी कि एक ही रूलर जो है काफ़ी टाइम से रूल कर रहा है, अपनी गद्दी में बैठा हुआ, छोड़ने का नाम नहीं ले रहा है, तो वो मॉडर्न सोसाइटी के टर्म्स में उसको ऑटोक्रेसी बोला जाता है, ठीक है। कि जहाँ पे काम क्या है, बेसिकली सेम काम ही है कि एक ही पर्सन रूल कर रहा है और सारी की सारी पावर बेसिकली उसी के पास है, ठीक है। यानी कि हम बात करते हैं रिपब्लिक की, तो रिपब्लिक में जो डिसीजन मेकिंग पावर जो होती है वो ओपन में होती है, ठीक है। यानी कि आपको देखने को मिलेगा कोई भी डिसीजन अगर लिया जा रहा है तो पब्लिक को इस बात का पता होता है कि क्या डिसीजन लेने वाले हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल मान लो अगर हमारी गवर्नमेंट यानी इंडिया में कोई भी गवर्नमेंट अगर कोई लॉ लाना चाहती है तो उसके बारे में ऐसा नहीं है जनता को कुछ पता नहीं है, थोड़ा बहुत उन्हें पता होता है कि इस तरह का लॉ आने वाला है। एंड कुछ केसेस में अगर वो लाया भी जाता है तो एक तरह से पीपल को बेसिकली उन्हें दिखाने के लिए, उन्हें समझाने के लिए उस लॉ को एक तरह से पब्लिक के सामने भी रखा जाता है, उनसे पूछा जाता है कि आपको इसमें क्या क्या चीज़ें सही लगती हैं, गलत लगती है, तो आप अपने कुछ रिकमेंडेशंस दे सकते हो, अपने सुझाव दे सकते हो, सो that government उसमें कोई चेंजेस ला सके, ठीक है। जबकि आपको मोनार्की में इस तरह का कुछ देखने को नहीं मिलता, ठीक है। तो इसी चीज़ को यहाँ पे लिखा हुआ है कि कोई भी चीज़ जो होती है पब्लिक स्फेयर में की जाती है, ओपनली लोगों को पता होता है एंड लोग बेसिकली अपने क्लेम्स वहाँ पे रख सकते हैं कि उनके लिए क्या सही है और क्या गलत है, क्या चीज़ है जो बेसिकली कम्युनिटी के इंटरेस्ट में काम करती हैं, और इस तरीके से फिर सब कलेक्टिवली होकर उस पर जो है अपना डिसीजन देते हैं। ये नहीं होता कि किसी एक के पास पावर है तो उसी की मर्ज़ी बेसिकली चलेगी, ठीक है। तो आफ्टर सो मच डिस्कशंस के बाद डिबेट होती हैं, फिर डेलिबरेटरी क्या होता है उसमें सब लोग डिसाइड करते हैं एंड फाइनली उस लॉ को पास किया जाता है। तो ये सब चीज़ हमें किस में देखने को मिलती है, रिपब्लिक में। यानी हम कह सकते हैं कि republic is government by free and open discussion, कि ऐसी गवर्नमेंट जहाँ पे फ्री होता है और ओपन डिस्कशन किए जाते हैं किसी भी चीज़ के ऊपर।
नेक्स्ट पॉइंट है कि गांधी जी का एक आइडिया था स्वराज का, ठीक है। स्वराज की बात करें तो स्वराज बेसिकली दो वर्ड से मिलकर बना है, स्व प्लस राज, ठीक है। स्व का मतलब होता है ओन यानी सेल्फ, और राज का मतलब होता है रूल, ठीक है। तो यानी गांधी जी ने दो चीज़ों के ऊपर फोकस किया, सेल्फ रूल के ऊपर, ठीक है। अब गांधी जी का मानना था कि सेल्फ रूल जो हमें चाहिए उसमें दो चैलेंजेस है। पहला कि हमें जो ये स्वराज चाहिए वो हमें सिर्फ पॉलिटिकल कॉलोनाइजेशन जो किया है ब्रिटिश ने, यानी इतने साल जब ब्रिटिशर्स रह के गए हैं, उन्होंने जो हमारे साथ अत्याचार किए हैं, तो उस अत्याचार से हमें सेल्फ रूल नहीं चाहिए, ठीक है, कि हमें अपने हिसाब से सरकार चलानी है, मतलब ये तो एक मतलब ये भी एक फैक्टर हो सकता है, बट साथ साथ हमें कॉलोनाइजेशन जो हमारे माइंड में हो चुकी है उससे भी हमें सेल्फ रूल चाहिए। यानी इन शॉर्ट हम कह सकते हैं कि गांधी जी के अकॉर्डिंग स्वराज लाने का कारण सिर्फ ये बिल्कुल नहीं था कि ब्रिटिशर्स से हमें आज़ादी चाहिए, जबकि हमारे माइंड में जो चल रहा है कि हम ब्रिटिशर्स, क्योंकि हम सब जानते हैं वहाँ उस समय लोग क्या ब्रिटिशर्स को मान लो भगवान समझते थे, उन्हें सुपीरियर समझते थे, because क्योंकि वो इतने ज़्यादा इंटेलिजेंट थे, क्योंकि वो चीज़ों को अच्छे से समझते थे, वो अपने आप को सिविलाइज सोसाइटी का मानते थे, ठीक है। तो इस विचार से खुद को आज़ाद करने को भी उन्होंने गांधी जी ने कहा कि स्वराज है, ठीक है, कि सेल्फ रूल तो हम करेंगे करेंगे, बट वो पॉलिटिकली और मेंटली यानी इमोशनली भी हमारे हित में होना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट है कि डेमोक्रेटिक जो है, यानी डेमोक्रेटिक वर्ड जो है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में इस तरीके से लिखा हुआ है कि जहाँ पे बोला जाता है कि कोई भी सिटीजनशिप, ठीक है, यानी कोई भी सिटीज़न जो होगा हमारे कंट्री का, डेमोक्रेटिक कंट्री का, उसको बेसिकली उसके साथ कोई भी तरह का डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए। किसके बेसिस पे? वेल्थ के बेसिस पे, एजुकेशन के बेसिस पे, जेंडर, परसीव्ड सोशल रैंकिंग जैसे कास्ट हो गया, रिलीजन के बेसिस पे, रेस के बेसिस पर, आइडियोलॉजिकल बिलीफ के बेसिस पे, ठीक है। तो डेमोक्रेसी क्या बात करती है कि हम सब इक्वल हैं, जब हम सब इक्वल हैं तो हमारे बीच में कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो आप सोच सकते हो कि republic and democracy almost meaning wise देखा जाए तो दोनों सेम ही मतलब के हैं। नेक्स्ट अब हम इनको समझते हैं कि इनके बीच का रिलेशन क्या है, ठीक है। तो republic in short free people, ठीक है। तो रिपब्लिक को कहते हैं कि अचीव कर पाना थोड़ा सा मुश्किल है। क्यों? Because हर दिन एक नया चैलेंज आता है, ठीक है, क्योंकि हम लोगों को हर तरीके से फ्री करना चाहते हैं, बट क्योंकि इसे कर पाना आइडियली बहुत, मतलब आइडियली पॉसिबल है पर प्रैक्टिकली बहुत मुश्किल है, ठीक है, क्योंकि हर दिन नए चैलेंजेस आएंगे। कभी आप देखोगे कि इकोनॉमिकली आप लोगों को इक्वल नहीं कर पा रहे हो, कभी आपको लगेगा पॉलिटिकली लोग इक्वल नहीं हो पा रहे, कभी सोशली इक्वल नहीं हो पा रहे, तो ये चैलेंजेस हमेशा रहेंगे। बट इसका मतलब ये नहीं है कि आपको इन चैलेंजेस को सॉल्व नहीं करना है, हमें इसको सॉल्व करते हुए आगे बढ़ना है और अपने रिपब्लिक की तरफ आगे बढ़ना है ताकि हम और अच्छे से कर सकें, ठीक है, लोगों को फ्री कर सकें। अब रिपब्लिक का मतलब आप सोच सकते हो कि पीपल तो फ्री हैं, फ्री का मतलब है क्या उनके पास लिबर्टी भी है पूरी? तो यानी हम कह सकते हैं कि रिपब्लिक का मतलब नेगेटिव लिबर्टी बिल्कुल नहीं होता। यानी कि हम कह सकते हैं कि लिबर्टी का मतलब जहाँ पे हमने बात की है कि हमें कुछ भी करने की आज़ादी होती है, रिपब्लिक में भी हमें आज़ादी है, बट इतनी आज़ादी भी नहीं है कि हम कुछ भी कर सकें। क्यों? Because हम एक लॉज से बंधे हुए होते हैं, ठीक है। जैसे कि हम जानते हैं कि लॉज के अकॉर्डिंग अगर मान लो किसी का मन है किसी को किल करने का, ठीक है, भाई उसकी लिबर्टी है, वो कर सकता है क्योंकि उसका मन कर रहा है। बट क्योंकि हमने लॉ बना रखा है कि कोई पर्सन अगर किसी को मर्डर भी करेगा तो उसको इतने साल की सज़ा मिलेगी, ठीक है, तो यानी लिबर्टी तो है, बट कैसी लिबर्टी है, नेगेटिव लिबर्टी है इन the sense कि उन्हें पूरी आज़ादी नहीं दी जाती। कुछ लॉज होते हैं, उन लॉज को सिटीजन्स को फॉलो करना पड़ता है, बट वो जो लॉज होते हैं वो इंपॉर्टेंट ये है कि वो जनता नहीं बनाए हुए हैं। अब जनता कैसे बनाएगी, खुद तो बना नहीं सकती, तो जनता ने जो अपने रिप्रेजेंटेटिव भेजे हैं पार्लियामेंट में, वो बेसिकली जनता के बिहाफ पे उन लॉज को बनाते हैं जिससे जनता को फॉलो करना चाहिए। यानी हम कह सकते हैं कि रिपब्लिक में जो भी लॉ बनाया जाता है वो जनता ने खुद से बनाए हैं, ठीक है, वहाँ पे कोई भी आर्बिट्री will नहीं चली है, ठीक है। यानी आर्बिट्री मतलब किसी एक पर्सन ने अपने हिसाब से बेसिकली उन लॉज को नहीं बनाया है, ठीक है। जैसे कि राजा महाराजाओं के टाइम्स में आपको देखने को मिलता था कि उनको मन करता था किसी को भी मर्डर फांसी देनी है तो दे देते थे, बट रिपब्लिक में ऐसा देखने को नहीं मिलता, ठीक है। जो लॉज बनाए गए हैं वो सभी के लिए इक्वल है और उसे फॉलो करना सभी के लिए ज़रूरी होता है और पूरी तरीके से लिबर्टी बिल्कुल नहीं दी जाती, ठीक है। तो हुआ ये था कि बेसिकली जब इंडिया को इंडिपेंडेंस मिली तो 1949 में, जैसे कि हमें पता है, हमने कॉमनवेल्थ नेशन की मेंबरशिप को स्वीकार लिया था। तो बहुत से लोगों ने बेसिकली इस बात पे ऑब्जेक्शन उठाया था कि क्यों हम फिर से ब्रिटिशर्स को अपना एक तरह से पावर दे रहे हैं, ठीक है, कि वो हम पे फिर से रूल करें। तो और साथ ही साथ जो हमारे प्रिंसली स्टेट्स थे जो कि 552 आपको देखने को मिलेंगे, वो इंडिया उनके पास उनको बेसिकली कहा गया था कि आप या तो इंडिया में मिल जाइए या पाकिस्तान पे, या फिर आप इंडिपेंडेंट रह सकते हैं, ठीक है। तो बहुत बड़ी सिचुएशन थी कि कैसे इसको हैंडल किया जाए। एक तरह से आप कॉमनवेल्थ नेशन को ज्वाइन करके आप ब्रिटिशर्स को भी पावर दे रहे हो, दूसरा बेसिकली जो राजा लोग हैं, मतलब जो प्रिंसली स्टेट है, उनको भी कह रहे हो कि आप यहीं पे रखो, आपकी जो पावर है वो बेसिकली बरकरार ही रहेगी, ठीक है। बट इसका मतलब ये नहीं था कि फिर से मोनार्की आ जाएगी, ठीक है। तो BR Ambedkar ji और नेहरू जी ने इस चीज़ के ऊपर काफ़ी ज़्यादा डिबेट करी कि जो चीज़ पहले हो चुकी है कि पहले टाइम पे जो राजा महाराजा रूल करके गए वैसा फिर से नहीं होना चाहिए, जो ब्रिटिशर्स रूल करके गए फिर से वैसा नहीं होना चाहिए। तो वो चाहते थे कि रिपब्लिक और डेमोक्रेसी के बीच में मतलब इन दोनों को सेपरेटली इसको ऐड किया जाए। क्यों? Because democracy जैसे कि हमने बात की है वो एक तरह से बोलता है कि हर एक पीपल्स जो है इक्वल है, ठीक है, कि हर एक सिटीजन्स के पास जो है इक्वल क्या है, राइट्स हैं और कोई भी डिस्क्रिमिनेशन उनके बीच में नहीं होगा। वहीं रिपब्लिक क्या कहता है कि ये वही सिटीजन्स होंगे जो बेसिकली जिनके पास पावर है लॉ बनाने की, और वो लॉ बेसिकली बनाया जाएगा किसके द्वारा, रिप्रेजेंटेटिव के द्वारा उनके, ठीक है। तो यानी कि आप सोच सकते हैं कि हमारे डेमोक्रेसी में, मतलब हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में सिर्फ रिपब्लिक वर्ड होता, ठीक है, कि बेसिकली जहाँ पे लिखा होता कि सिटीजन्स बेसिकली सारी की सारी पावर सिटीजन्स के पास हैं, ठीक है, और उन सिटीजन्स के पास पावर है तो it means वो लॉ बना सकते हैं, और लॉ क्या खुद से बना सकते हैं? नहीं, क्योंकि इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी है। तो लॉ बेसिकली कौन बनाएंगे? उनके द्वारा चुने हुए रिप्रेजेंटेटिव बनाएंगे, ठीक है। तो अगर ऐसा होता कि सिर्फ रिपब्लिक वर्ड होता, डेमोक्रेटिक वर्ड नहीं होता, तो एक प्रॉब्लम क्या आती है ये चूज़ करने में कि बेसिकली सिटीज़न है कौन, क्योंकि यहाँ पे हम हर चीज़ में सिटीज़न की बात कर रहे हैं, ठीक है, कि जो इंडिया का जो सिटीज़न है वो बेसिकली हम कैसे पता करें कि कौन सिटीज़न है, क्या एक अमीर इंसान को हम सिटीज़न मान रहे हैं या फिर एक गरीब इंसान को सिटीज़न मान रहे हैं, या फिर रिलीजन वाइज हमने हिंदू को सिटीज़न माना है या फिर हमने मुस्लिम को सिटीज़न माना है। तो इस चीज़ का पता करने के लिए कि कौन असली में सिटीज़न है कौन नहीं है, हमने डेमोक्रेटिक वर्ड को जोड़ा है। Because क्यों? क्योंकि डेमोक्रेटिक वर्ड ये बात बताता है कि हर एक सिटीज़न इक्वल है, ठीक है। यानी कि चाहे वो अमीर हो, चाहे वो गरीब हो, चाहे वो रिलीजन वाइज हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, हर चीज़ में हमने उसको इक्वालिटी दी है, कोई भी डिस्क्रिमिनेशन उसके साथ नहीं किया है। तो ये दोनों चीज़ जब साथ में मिलकर आती है तब एक तरीके से एक अच्छा डेमोक्रेसी हम अचीव कर पाते हैं, ठीक है। तो यानी डेमोक्रेसी के लिए इन दोनों पिलर्स का होना ज़रूरी है। भले ही और कंट्रीज़ में इस चीज़ को, इन दोनों को ही बेसिकली सेम समझा जाता है, बट हमारे यहाँ वो कन्फ्यूजन ना हो, इसलिए BR Ambedkar ji और नेहरू जी ने डिसाइड किया इन दोनों वर्ड्स को बेसिकली ऐड करना हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में बहुत ज़रूरी है। I am sure आपको ये डिफ्रेंसिएशन समझ में आ गया होगा, क्योंकि laxmikanth में मेंशन नहीं है, खुद से ही इसको बेसिकली एनालाइज करके आपके सामने रखा है। फिर भी आपको कोई कन्फ्यूजन हो तो कमेंट बॉक्स में आप डाउट ज़रूर पूछ सकते हैं। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है जस्टिस, ठीक है। तो अभी तक हमने क्या क्या डिस्कस कर लिया, डेमोक्रेटिक, रिपब्लिक एंड नेक्स्ट हमारा जस्टिस। जस्टिस की बात करें तो तीन तरीके की जस्टिस की बात की गई है प्रियम्बल में। पहला है सोशल जस्टिस, ठीक है, दूसरा इकोनॉमिक जस्टिस, तीसरा है पॉलिटिकल जस्टिस, ठीक है। सोशल जस्टिस की अगर हम बात करें तो इसमें बोला गया है कि इक्वल ट्रीटमेंट होना चाहिए हर एक सिटीजन्स के साथ, ठीक है, यानी उनके साथ कोई भी सोशल कोई डिफ्रेंसिएशन नहीं होना चाहिए, ठीक है। मतलब सोशली आप किसी के साथ भेदभाव नहीं कर सकते। अब सोशली कैसे, कास्ट के बेसिस पे कि यार ये तो नीचे कास्ट का है, हम ऊपर कास्ट के लोग हैं तो हम एक साथ नहीं बैठ सकते, तो उस तरह का डिस्क्रिमिनेशन सोसाइटी में नहीं होना चाहिए। कलर के बेसिस पे कि हम सफ़ेद, हम गोरे हैं, ये काले हैं, ठीक है। रेस के बेसिस पे, रिलीजन की हिंदू और वो नहीं होना चाहिए। सेक्स के बेसिस पे यानी कि यार मेल जेंडर ही हमेशा डोमिनेटेड होने चाहिए, फीमेल को उस तरह का दर्जा नहीं मिलना चाहिए। एंड इस तरीके से जितने भी आप देखने को मिलेंगे इन सोशल फैक्टर्स के बेसिस पे आप किसी भी सिटीजन्स के साथ डिस्क्रिमिनेट नहीं कर सकते। अगर डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है तो उसको जस्टिस प्रोवाइड कीजिए, न्याय दीजिए, क्योंकि हमारा संविधान ये बात मानता है कि हर एक पर्सन इक्वल है, ठीक है। तो अगर ऐसा हो रहा है तो जस्टिस प्रोवाइड करना है हमें सभी को, ठीक है। साथ ही साथ बोला गया है कि सोशल जस्टिस के में आपको प्रिविलेजेस नहीं देने हैं किसी को भी, ठीक है। प्रिविलेजेस मतलब कि आप उनके लिए कुछ ऐसा कर रहे हो जो बाकियों के लिए नहीं कर रहे हो। फॉर एग्जांपल कि आप कुछ सेक्शन ऑफ the society को एकदम आगे बढ़ने के लिए आप उन्हें प्रोत्साहित कर रहे हो, बाकी जो दूसरे सेक्शन ऑफ सोसाइटीज़ हैं उनके लिए कुछ काम ही नहीं कर रहे हो, ठीक है। नेक्स्ट है कि पुराने टाइम में जब ब्रिटिशर्स हुआ करते थे तो वो क्या करते थे कि अपने जो लोग होते थे या फिर ऐसे इंडियंस जो उनकी हाँ में हाँ मिलाते थे उनको कुछ टाइटल्स प्रोवाइड करते थे, ठीक है। तो एक तरह से आप उनको डिस्क्रिमिनेट कर रहे हो बाकी इंडियंस के साथ। तो उस तरह की जो प्रिविलेजेस जो दी जाती थी ब्रिटिशर्स के द्वारा, तो वो चीज़ें आज के टाइम पे नहीं होनी चाहिए। यानी हमारी सरकार भी इस तरह की कोई भी प्रिविलेज किसी भी सेक्शन ऑफ the society को नहीं देनी चाहिए, ठीक है। बट हमें इम्प्रूवमेंट करना है, ठीक है। कुछ ऐसे सेक्शन है सोसाइटी के जैसे SCs हो गई, शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब्स और वुमेन, OBCs, ठीक है। तो ये ऑलरेडी जो है इनकी कंडीशन बहुत ज़्यादा ख़राब है। इस केसेस में जो है गवर्नमेंट चाहे तो थोड़े बहुत यहाँ पे एक्सेप्शन में आ जाते हैं ये लोग। क्यों? Because यहाँ पे थोड़े से प्रिविलेजेस जो है सरकार इनके साथ कर सकती है। क्यों? Because क्योंकि हम इक्वालिटी की भी तो बात कर रहे हैं। ऑलरेडी ये जो सेक्शन है सोसाइटी का जो कि शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब है, वुमेन है, ऑलरेडी इनकी कंडीशन इतनी ज़्यादा गरीब है, इतनी ज़्यादा ख़राब है कि ऑलरेडी ये और लोगों की बराबरी कर ही नहीं सकती।
तो यानी कि अगर हम इन लोगों के साथ सोशली डिस्क्रिमिनेशन नहीं करते हैं, ठीक है, इन लोगों को भी इक्वल मानते हैं, तो इनकी इक्वालिटी तो यहीं पे बेसिकली आ गई। क्योंकि आप देखो ना, आप जब तक इक्वालिटी अचीव नहीं करोगे, ठीक है, यानी आपको इन लोगों को पहले इक्वालिटी में इक्वल आना पड़ेगा बाकी लोगों के समान, ठीक है। यानी आज के टाइम पे जो हमारा जो जनरल सेक्शन है सोसाइटी का, ठीक है, जो कि कास्ट वाइज काफ़ी ऊपर है, एंड जो शेड्यूल क्लास है, शेड्यूल ट्राइब्स है, ऑलरेडी इनकी कंडीशन बहुत ख़राब है, क्योंकि पास में देखा गया था कि इन लोगों के साथ कितना बुरा व्यवहार किया जाता था। तो जब तक आप इनको इक्वल नहीं लाओगे तब तक आप इन फैक्टर्स को इन पर अप्लाई कैसे करोगे, ठीक है। यानी कि अगर मैं सोशल जस्टिस की बात करूं और प्रिविलेजेस की बात करूं कि प्रिविलेजेस हमें किसी भी सेक्शन सोसाइटी को नहीं देने, बट कब नहीं देने, जब वो इक्वल होने चाहिए ना। बट यहाँ पे ये लोग तो ऑलरेडी इतने इक्वल नहीं है, इनइक्वल हैं, तो पहले हम इनको इक्वल लाएंगे, इक्वल लाने के बाद फिर इन फैक्टर्स को इन पर अप्लाई करेंगे। यानी कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कुछ ऐसी एक्सेप्शंस गवर्नमेंट को दी गई हैं जिसके तहत वो इन सेक्शन को सोसाइटी मतलब इन लोगों को बेसिकली कुछ प्रिविलेजेस दे के इनको पहले इनकी कंडीशन सुधार सकती हैं और फिर काम कर सकती हैं, ठीक है। तो ये हमने बात की सोशल जस्टिस की। अब हम इकोनॉमिक जस्टिस की बात करते हैं। नेक्स्ट इकोनॉमिक जस्टिस क्या कहता है कि इकोनॉमिकली क्या कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए लोगों के बीच में, ठीक है, कोई भी इकोनॉमिक फैक्टर्स के बीच में, यानी कि इनइक्वालिटी ऑफ वेल्थ नहीं होनी चाहिए, ठीक है, ना ही इनकम में इनइक्वालिटी होनी चाहिए, ना ही प्रॉपर्टी में। यानी कि आप कहो कि कुछ सेक्शन ऐसे हैं, कुछ सोसाइटी के ऐसे लोग हैं जिनको आपने अधिकार दे रखे है कि आप कितनी मर्जी प्रॉपर्टी ले सकते हो, कितना भी कमा सकते हो, कितनी भी वेल्थ रख सकते हो, बाकी दूसरे सेक्शन जो सोसाइटी का वो कुछ नहीं कर रहा है, ठीक है, वो एकदम गरीब का गरीब रह गया, ना उनके पास इतनी इनकम है ना प्रॉपर्टी है, तो इस तरह का नहीं कर सकते। और इस बात को प्रूव करने के लिए आप जानते हो जब हमारा देश आज़ाद हुआ था तो लैंड रिफॉर्म्स आए गए थे। क्यों? Because उससे पहले जो प्रॉपर्टी थी वो ज़मींदारों के पास थी, तो एक तरह का इनइक्वालिटी शो कर रहा था कि कुछ सेक्शन ऐसे सोसाइटी के हैं जिनके पास इतनी सारी प्रॉपर्टी है और बहुत से ऐसे लोग हैं गरीब जिनके पास कोई प्रॉपर्टी नहीं है, because उस समय ज़मींदारों ने उनसे प्रॉपर्टी छीन ली थी ब्रिटिशर्स के टाइम पे। तो इसलिए लैंड रिफॉर्म्स ला के एक तरह का इसी इकोनॉमिक इक्वालिटी को अचीव करना चाहती थी हमारी गवर्नमेंट। बट इस बात में कोई भी शक नहीं है कि इकोनॉमिक जस्टिस को दे पाना काफ़ी मुश्किल है। क्यों मुश्किल है? Because आप बेसिकली ये कह रहे हो कि एक अमीर और एक गरीब इंसान दोनों बेसिकली जो है उनके पास इक्वल मनी होनी चाहिए, ठीक है। यानी कि एक अमीर इंसान जिसके पास लिबर्टी भी आपने उसको दे रखी है कुछ भी करने की, ठीक है, यानी उसको अपने हिसाब से काम करने को कह रहे हो, एंड ये भी कह रहे हो कि आपके पास जितने पैसे हैं वही सेम पैसे एक गरीब इंसान के पास होने चाहिए। तो it means एक अमीर इंसान अगर मान लो अपनी मेहनत करके एक नए नए आइडियाज़ ला के अपने बिजनेस को एक ऊपर ऊंचा उठा के अगर मान लो करोड़ों रुपए कमा लेता है, और सेम पुअर इंसान जिसके पास ना ही इतने रिसोर्सेज हैं ना ही वो उस टाइप की एजुकेशन है, बट और साथ ही साथ उसको ये पता है कि जो भाई इतने पैसे जो कमाएगा वो उतने पैसे मुझको भी मिलने चाहिए, बट क्योंकि वो काम ही नहीं करता तो आप कैसे उस पैसे को नहीं दे सकते हो ना पुअर सेक्शन को।
तो एक तरह का भेदभाव हो जाएगा। और साथ ही साथ जो गरीब सेक्शन है सोसाइटी का, उनको तो लगेगा यार हमें तो बिना मेहनत के इतने पैसे मिल जा रहे हैं, तो ये भी सही नहीं है। तो इसलिए इकोनॉमिक जस्टिस को कहते तो है हमें अचीव करना है, बट इसको अचीव कर पाना बहुत मुश्किल है। बट इसका मतलब ये नहीं है कि आप डिस्क्रिमिनेशन करो। डिस्क्रिमिनेशन कैसे कि मान लो एक रिच इंसान बहुत ज़्यादा कमा रहा है, तो ऐसा नहीं है कि उसके ज़्यादा कमाने की वजह से सारे रिसोर्सेज उसके पास चले जाएँ, ठीक है। और एक पुअर सेक्शन क्योंकि कम कमा रहा है, उसकी रोज़ की जो दिहाड़ी होती है बहुत ज़्यादा कम होती है, तो उसको वो रिसोर्सेज ना मिले, ठीक है। क्योंकि एक रिच पर्सन एक अच्छी लाइफ जीता है, ठीक है, उसके पास गाड़ी है, बंगला है एंड अच्छे अपने बच्चों के लिए अच्छी एजुकेशन प्रोवाइड करता है। बट वहीं पुअर सेक्शन जो कि एक दिन का मान लो 1000 रुपये कमा रहा है, तो उसके पास ना ही इतना अच्छा घर है, ना ही खाने पीने का कुछ है, ना ही अपने बच्चों को संभालने के लिए कुछ है, तो सरकार उनको उनकी अपनी हालत में नहीं छोड़ सकती। तो जैसा कि हम जानते हैं सरकार उसके लिए काफ़ी सब्सिडीज़ प्रोवाइड करती है उनके फूड के लिए, जैसे कुछ चावल देती है, कुछ आटा देती है, यहाँ तक कि घर भी प्रोवाइड करती है, जो भी घर आजकल बन रहे हैं, ठीक है। गवर्नमेंट ने इतनी सारी स्कीम्स निकाली हैं, तो इसके तहत मतलब इकोनॉमिक जस्टिस को अचीव करने की हर पल कोशिश की जाती है सो that उनके साथ इनक्वालिटी ना हो। बट पूरी तरह इकोनॉमिक जस्टिस आ पाना बहुत मुश्किल है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट कहता है कि सोशल जस्टिस और इकोनॉमिक जस्टिस को मिला दिया जाए तो एक तरह का डिस्ट्रीब्यूटिव जस्टिस बनता है, ठीक है। तो डिस्ट्रीब्यूटिव जस्टिस की बात करें तो ये कहता है कि अगर मान लो एक कारखाना है, ठीक है, जिसमें सब लोग, जिसमें ज़्यादातर लोग काम कर रहे हैं, चाहे वो मेल हो या फीमेल हो, ठीक है। तो माना जाता है कि काम करने का टाइम जो है मान लो सुबह के 9 बजे से शाम के 5 बजे तक है, ठीक है। तो सभी जितने भी वर्कर्स थे उन सब ने 9 से 5 काम किया, बट कुछ ऐसे वर्कर्स थे जिन्होंने शायद अपना पार्ट टाइम जॉब किया होगा क्योंकि उन्हें ज़्यादा अर्न करना था, तो ये सोच के उन्होंने एक्स्ट्रा 2 घंटे और रोज़ के बिताने शुरू कर दिए, ठीक है। बट अगर मान लो महीने के आखिर में जब पैसे सैलरी डिस्ट्रीब्यूट करने की बात आएगी, तो ऐसा नहीं हो सकता ना कि उन लोगों ने जिन्होंने नॉर्मल 9 to 5 job किया है उनको भी आप सेम सैलरी दे रहे हो, और जिन्होंने एक्स्ट्रा काम किया है उनको भी आप सेम सैलरी दे रहे हो। तो यहाँ पे बेसिकली डिस्ट्रीब्यूटिव जस्टिस का मामला आता है, ठीक है। तो वहाँ पे आप इक्वालिटी कह के आप ये नहीं बोल सकते यार इनकम इक्वालिटी होनी चाहिए। तो अगर उस एक पर्सन 1000 रुपये कमा रहा है और वो पर्सन जिसने एक्स्ट्रा वर्क किया, एक्स्ट्रा पार्ट टाइम जॉब किया, तो आप उसको भी 1000 रुपये दे रहे हो ये कह के कि इनकम इक्वालिटी होनी चाहिए, ठीक है। तो इस तरह की इक्वालिटी यहाँ पे काम नहीं आएगी, यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटिव जस्टिस आएगा, ठीक है, कि यहाँ पे जिसने ज़्यादा काम किया उसको ज़्यादा रिवॉर्ड्स मिलने चाहिए, ठीक है। Because अगर इस तरह के रिवॉर्ड्स अगर मिलना बंद हो गए तो वो पर्सन जो एक्स्ट्रा मेहनत कर रहा है उसके अंदर वो स्टेमिना कह लो या फिर उसके अंदर जो अंदर काम करने की जो भावना है वही नहीं आ पाएगी। तो कहीं ना कहीं हर जगह आप इक्वालिटी को लेकर नहीं आ सकते, ठीक है। तो हमेशा याद रखना डिस्ट्रीब्यूटिव जस्टिस दो चीज़ों को बना के मिलता है, सोशल जस्टिस भी होना चाहिए और इकोनॉमिक जस्टिस भी होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं पॉलिटिकल जस्टिस की। यहाँ पे बेसिकली बोला गया है कि हर एक पर्सन को, हर एक सिटीजन्स को इक्वल पॉलिटिकल राइट मिलता है, ठीक है। याद रखना सिटीजन्स की बात कर रहे हैं, ठीक है। अगर मैं इंडिया की बात करूँ, इंडिया में पॉलिटिकल जस्टिस, तो इंडिया में जो इंडिया के जो लोग हैं वहाँ के सिटीजन्स हैं उन्हीं को बेसिकली ये राइट मिल सकता है, ठीक है। नेक्स्ट है कि ऑल सिटीजन्स जो होते हैं उनको बेसिकली इक्वल पॉलिटिकल राइट्स मिलता है, साथ ही साथ इक्वल एक्सेस होता है पॉलिटिकल ऑफिस का, यानी हर एक पर्सन जो है पॉलिटिकल ऑफिस जो है जा सकता है, साथ ही साथ इक्वल वॉइस रख सकता है गवर्नमेंट में, यानी गवर्नमेंट की कोई भी बात हो उसमें अपनी भी उतनी ही वॉइस दे सकता है जितना बाकी लोग दे सकते हैं, ठीक है। तो अगर इस तरीके की चीज़ें हों तो हम वहाँ पे मान सकते हैं कि वहाँ पे पॉलिटिकल जस्टिस हो रहा है, ठीक है। तो ये तीन जस्टिस हमने डिस्कस कर लिए। अब आप सोचेंगे कि जो आइडिया था जस्टिस का, चाहे वो सोशल जस्टिस हो, इकोनॉमिक जस्टिस हो या पॉलिटिकल जस्टिस हो, हमने लिया कहाँ से है? तो इसको रशियन रेवोल्यूशन से लिया है 1917 में जब आया था। तो ये तीन वर्ड्स को पहले बहुत फोकस किया गया था रशिया के रेवोल्यूशन में। इन तीनों पे वहाँ पे उस समय रेवोल्यूशन आया ही इस चीज़ के लिए था क्योंकि वहाँ पे लोगों को बोलने का कोई अधिकार नहीं दिया जा रहा था, ना ही वो सोशली इतने ज़्यादा अच्छे थे क्योंकि डिस्क्रिमिनेशन बहुत ज़्यादा था उन लोगों के जिनके पास बहुत ज़्यादा प्रॉपर्टीज़ है और वो लोग जो बहुत ज़्यादा गरीब है। इसलिए इन तीनों चीज़ों को उस टाइम लेके आए थे और यही तीन चीज़ें हमने भी उनको इन्फ्लुएंस हुई हैं, हमने भी इसे अपने कॉन्स्टिट्यूशन में रखा हुआ है। नेक्स्ट हमारा टर्म है लिबर्टी, ठीक है। तो लिबर्टी की बात पहले भी मैंने की है, इसको हम डिटेल में समझते हैं। लिबर्टी बेसिकली जैसे कि हमने बात की थी कि यहाँ पे बोला जाता है कि कोई भी इंडिविजुअल को हर एक एक्टिविटी करने की आज़ादी है, कोई भी रिस्ट्रेन नहीं होगा, मतलब कोई भी रुकावटें नहीं देखने को मिलेंगी, ठीक है। तो और साथ ही साथ इस तरह से क्या होगा, उन्हें अपॉर्चुनिटी मिलेगी, यानी अगर आप पर्सन को कुछ भी करने को कह रहे हो और उस पर कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं लगा रहे हो तो एक तरह से क्या मिल रही है, उसकी इंडिविजुअल पर्सनालिटी बाहर निकल के आएगी, ठीक है। फॉर एग्जांपल अगर मेरा मन कर रहा है कि मुझे कुछ आर्टिस्ट बनना है, बट मेरी फैमिली चाहते हैं कि नहीं मुझे डॉक्टर बनना चाहिए, तो एक तरह का मेरा जो इनर टैलेंट है वो बाहर नहीं निकल के आ रहा, because मेरा मन तो आर्टिस्ट बनने का है, मुझे पेंटिंग का शौक है। तो इस तरीके की चीज़ें अगर नहीं होगी तभी तो लिबर्टी होगी ना अच्छे से। तो एक तरह का इनर पर्सनैलिटी आपका डेवलप होता है। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में आप देख सकते हैं प्रियम्बल में बोला गया है कि हर एक सिटीजन्स को लिबर्टी है थॉट, कुछ भी सोचने की, अपने आप को एक्सप्रेस करने की, किसी भी बिलीफ में बिलीव करने की, कोई किसी पे भी फेथ कर सकते हो, वर्शिप कर सकते हो, ठीक है। और आपकी इस लिबर्टी को फंडामेंटल राइट के थ्रू उसको प्रोटेक्ट किया जाएगा, यानी अगर कोई आपसे आपकी लिबर्टी छीनता है तो उसे वॉयलेट करता है तो आप डायरेक्टली आप कोर्ट में जाके उस चीज़ को इन्फोर्स कर सकते हो, जिस पर्सन ने आपकी लिबर्टी छीनी है उसके आप उस पर केस कर सकते हो, ठीक है। बट हमें एक और चीज़ का ध्यान रखना है कि लिबर्टी का मतलब हमारे पास एक लाइसेंस नहीं मिल जाता कुछ भी करने का, ठीक है। यानी कि उसमें कुछ लिमिटेशंस लगाई गई हैं हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने, ठीक है। It means आपकी लिबर्टी किसी और की लिबर्टी को नुकसान ना पहुंचा दे, ठीक है। फॉर एग्जांपल अगर मैं ज़ोर ज़ोर से पढ़ रही हूँ और मेरे सामने एक बंदा है जो एकदम स्लो मोशन, मतलब एकदम शांत होकर पढ़ रहा है, तो वो एक तरह से उसकी लिबर्टी भी, मतलब उसकी लिबर्टी है कि उसे शांत होकर पढ़ना है, बट मेरी लिबर्टी है कि मुझे ज़ोर ज़ोर से पढ़ना है। तो एक तरह से क्या हो रहा है, मेरी लिबर्टी की वजह से किसी और को प्रॉब्लम हो रही है, तो इस तरह की चीज़ें नहीं होनी चाहिए। ऑब्वियसली एग्जाम्पल थोड़ा स्मॉल स्केल का था, बट अगर हम लार्ज स्केल की बात करें, अगर मान लो आपकी लिबर्टी है कि आपको एकदम मतलब हाईवे पे एकदम फास्ट गाड़ी चलानी है, बट आपको इस बात का ध्यान होना चाहिए कि अगर आप फास्ट गाड़ी चलाओगे तो किसी का एक्सीडेंट हो सकता है, तो आप किसी और को परेशान नहीं कर सकते अपनी लिबर्टी की वजह से, ठीक है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि जो प्रियम्बल में हमारी लिबर्टी दी गई है वो एब्सोल्यूट नहीं है, उसमें कोई ना कोई रिस्ट्रिक्शंस दी है, वो क्वालिफाइड है। और साथ ही साथ ये लिबर्टी हमने कहाँ से ली है, फ्रेंच रिवॉल्यूशन से ली है, ठीक है। कौन कौन सी चीज़ें, लिबर्टी, इक्वालिटी एंड फ्रेटर्निटी।
नेक्स्ट आपका टॉपिक है इक्वालिटी। इक्वालिटी को ऑलरेडी हम तब से डिस्कस ही कर रहे हैं, ठीक है। फाइनली इसको अच्छे से देख लेते हैं क्या क्या लिखा है। तो पहला बोला गया है कि वही स्पेशल प्रिविलेजेस नहीं होनी चाहिए किसी भी सोसाइटी को, आपको नहीं देने हैं, ठीक है। सभी को साथ ही साथ कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए, ठीक है। सभी को आपको इक्वल रखना है, ठीक है। इक्वल रखने का मतलब है कि डिस्क्रिमिनेशन बेसिकली नहीं होना चाहिए, ठीक है। प्रियम्बल में ये भी बोला गया है कि हर एक सिटीजन्स जो होते हैं उनको इक्वल इक्वालिटी देनी है आपको स्टेटस और अपॉर्चुनिटी के बेसिस पर, यानी जो भी आपका स्टेटस है उसमें भी इक्वल होनी चाहिए और अपॉर्चुनिटी के बेसिस पर भी। फिर हम बात करते हैं इक्वालिटी बेसिकली तीन तरह की इसमें बताई गई हैं। पहला सिविक इक्वालिटी एंड आपका political equality and economic equality. Civic equality की बात करें तो हमारे फंडामेंटल राइट्स जो हैं बेसिकली शो करते हैं सिविक इक्वालिटी को। पहला कि equality before the law, article 14 जो कि कहता है कि लॉ के आगे सब इक्वल हैं। आर्टिकल 15 जो कि कहता है कि कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया जाएगा किसी भी पर्सन के साथ इस बेसिस पे कि उसका रिलीजन अलग है, रेस अलग है, कास्ट अलग है, सेक्स अलग है, प्लेस ऑफ बर्थ अलग है, ठीक है। आर्टिकल 16 कहता है कि इक्वालिटी होनी चाहिए अपॉर्चुनिटी के बेसिस पे in the matter of public employment, यानी जब भी आप कोई भी जॉब वगैरह लेने जाते हो तो वहाँ पे हर एक पर्सन को इक्वल अपॉर्चुनिटी देनी चाहिए कि वो भी बेसिकली इस पर्टिकुलर जॉब के लिए फिक्स है। ऐसा नहीं कर सकते कि आप कि कोई पर्टिकुलर जॉब आप किसी पर्सन के लिए फिक्स कर दो कि इसके अलावा यहाँ पे कोई नहीं आ सकता, नहीं, आपको अपॉर्चुनिटी हर एक इंसान को इक्वली देनी है, ठीक है। साथ ही साथ आर्टिकल 17 की बात करें तो अबॉलिशन ऑफ अनटचेबिलिटी, ठीक है, जो कि काफ़ी टाइम से चली आ रही थी। तो इस चीज़ को अबॉलिशन इसलिए किया गया because वो सिविक इक्वालिटी के खिलाफ थी, because आप पर्टिकुलर सेक्शन को जो कि काफ़ी ज़्यादा बाकी सेक्शन से एकदम नीचे हैं उनको आप इस तरह से डाउनग्रेड नहीं कर सकते सोसाइटी में, ठीक है। साथ ही साथ आर्टिकल 18 जो कहता है अबॉलिशन ऑफ टाइटल्स करना पड़ेगा, वो टाइटल्स जो पुराने टाइम पे राजा महाराजा को दिया गया था तो वो टाइटल्स आप नहीं लगा सकते अपने नाम के आगे, because अगर आप ऐसे टाइटल्स यूज़ करते हो तो आप एक तरह से अपना स्टेटस अलग बता रहे हो कि यार मैं तो राजा महाराजा हूँ, ठीक है। तो इस तरह का इनइक्वालिटी नहीं होनी चाहिए स्टेटस के बेसिस पे, इसलिए सिविक इक्वालिटी में इसको भी टाइटल्स को भी अबॉलिश किया गया है। नेक्स्ट हम पॉलिटिकल इक्वालिटी की बात करते हैं। यहाँ पे दो आर्टिकल्स आपको याद रखना है, आर्टिकल 325 और 326। आर्टिकल 325 कहता है कोई भी पर्सन जो है उसको इस बेसिस पे इनएलिजिबल नहीं कह सकते कि उसका रिलीजन अलग है, रेस अलग है, कास्ट अलग है, सेक्स अलग है। किस चीज़ पे? जब बात आती है इलेक्टोरल रोल्स की, यानी कोई भी पर्सन अगर मान लो जिस कॉन्स्टिट्यूंसी में रहता है उस कॉन्स्टिट्यूंसी में जो भी इलेक्टोरल रोल्स बनेंगे उसमें उसका नाम होना ज़रूरी है। आप इस बेसिस पे उसका नाम नहीं हटा सकते कि उसका रिलीजन भाई अलग था, ठीक है। तो इस तरह की चीज़ें नहीं होनी चाहिए, तभी आपको पॉलिटिकल इक्वालिटी मिलेगी। आर्टिकल 326 कहता है कि हर एक पर्सन को आपको यूनिवर्सल एडल्ट सफरेज देनी है, ठीक है, यानी 18 साल से जितने भी ऊपर के लोग हैं सबको वोट देने का अधिकार होना चाहिए, ठीक है, जो भी उनके जो भी चाहे स्टेट इलेक्शन हो या फिर लोकसभा के इलेक्शन हो, उन सब में, ठीक है। बट एक ऐसी चीज़ है जहाँ पे आप एक्सेप्शन आ जाती है, वो है क्रिमिनल ऑफेंस। अगर मान लो किसी पर्सन ने कोई क्रिमिनल काम किया है, ठीक है, उस बेसिस पे उसे वोट देने से मना किया जा सकता है because already वो उसने कोई ऑफेंस किया है, तो आप उसे कैसे राइट दे सकते हो वोट का। साथ ही साथ ऐसा कोई पर्सन जो कि अनसाउंड माइंड का हो, यानी वो थोड़ा सा पागल वगैरह हो, तो because कहा जाता है because वो स्टेबिलिटी के अंदर नहीं है कि वो एक अच्छे से अपना वोट कास्ट कर पाए, तो इसलिए उस पर्सन को भी वोट देने का अधिकार नहीं है। इसके अलावा किसी और चीज़ के बेसिस पे आप डिफ्रेंशिएट मतलब डिस्क्रिमिनेट नहीं कर सकते किसी भी पीपल को, ठीक है। तो राइट टू वोट आप यानी कि राइट टू वोट जो है दिया जा सकता है और राइट टू वोट में आप रिस्ट्रिक्शन नहीं लगा सकते ये कह के कि आपकी कास्ट अलग है, रेस अलग है, रिलीजन अलग है और आपका फाइनेंशियल स्टेटस अलग है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा इकोनॉमिक इक्वालिटी कहता है आर्टिकल 39, ये DPSP का आर्टिकल है जो बोलता है कि चाहे मैन हो या वुमेन हो, इक्वल राइट मिलना चाहिए उन्हें adequate means of livelihood and equal pay for equal work, ठीक है। अगर एक मैन और एक वुमेन दोनों सेम काम कर रहे हैं तो उन्हें पैसा भी सेम मिलना चाहिए और जो लाइवलीहुड है वो भी सेम मिलना चाहिए, ठीक है, उसमें डिस्क्रिमिनेशन नहीं होनी चाहिए। तो यहाँ पे हमने इक्वालिटी आपको डिस्कस कर ली। सो आज के लिए हमारा टॉपिक यहीं तक होगा, बाकी जो अदर टॉपिक्स बच गए हैं उसे हम नेक्स्ट पार्ट में डिस्कस करेंगे। तो अभी हम जल्दी से अपनी जो चैप्टर थर्ड है salient feature of the constitution के सोल्यूशन डिस्कस कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा कि इनमें से कौन सा स्टेटमेंट जो है करेक्ट है कॉन्स्टिट्यूशन के लिए। तो सबसे पहला है popular sovereignty and adult franchise are the basic feature of the constitution, तो ये करेक्ट है। The constitution is so far as a division of power between centre and state, yes ये भी करेक्ट है। थर्ड है the constitution recognise करता है interdependence of civil and economic rights, तो ये भी सही है। कॉन्स्टिट्यूशन ने मेंशन किया direct control by the people such as referendum, initiative and recall, तो ये डायरेक्ट डेमोक्रेसी का पार्ट है और हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में डायरेक्ट डेमोक्रेसी नहीं है, इनडायरेक्ट है। That means answer आपका क्या है, करेक्ट डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि सेकंड शेड्यूल जो है उसमें जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में कौन कौन से प्रोविजन जो है किस चीज़ के लिए नहीं दे रखे हैं। तो सेकंड शेड्यूल में आपको पता है कि प्रेसिडेंट के बारे में बोला गया है, ठीक है, स्पीकर के बारे में भी है, कैग के बारे में भी है, बट UPSC के चेयरमैन के बारे में नहीं बोला गया है, ठीक है। तो आपका डाउट होगा सेकंड शेड्यूल किस चीज़ से रिलेटेड है, तो वो बेसिकली बात करता है एमुलेंट्स, अलाउंस एंड प्रिविलेजेस की, ठीक है। तो यहाँ पे चेयरमैन ऑफ UPSC को नहीं इंक्लूड किया गया है। नेक्स्ट हम क्वेश्चन थर्ड में चलते हैं। तो पहला क्वेश्चन है करेक्टली कौन सा करेक्टली मैच नहीं है, not correctly match basically बताना है, ठीक है। तो बेसिकली आप देख सकते हैं लैंग्वेजेस एट शेड्यूल में आती है, सही है। ओथ एंड अफर्मेशंस आपके सेकंड शेड्यूल में नहीं आते हैं। सेकंड शेड्यूल में आपको क्या आता है आपको पता है, एम्बुलेंस वगैरह आते हैं एंड अलाउंस वगैरह आते हैं। एलोकेशन ऑफ सीट्स जो होती है काउंसिल में फोर्थ शेड्यूल में है, येस। एंड डिस्क्वालिफिकेशन से आपका 10th schedule में है। तो कौन सा करेक्टली मैच नहीं है, तो आंसर हो जाएगा आपका बी। एंड अगर कोई आपसे पूछे ओथ वगैरह किस में आती है, तो याद रखना थर्ड शेड्यूल के अंदर आती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। The Indian parliamentary system जो है डिफरेंट है ब्रिटिश पार्लियामेंट्री सिस्टम में किस बेसिस पे, ठीक है। पहला, दोनों में रियल एंड नॉमिनल एग्जीक्यूटिव होता है, येस। कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी का सिस्टम है, येस। बाइकैमरल लेजिस्लेशन है, येस। पर सिस्टम ऑफ जुडिशियल रिव्यू नहीं है, because ये हमने कहाँ से लिया, यूएसए से लिया है। नेक्स्ट है फिफ्थ क्वेश्चन कि इनमें से बताना है कौन सा फीचर जो है फेडरेशन का मतलब फेडरेशन का फीचर है। एंड बहुत से लोगों ने कमेंट किया है कि मैं इसमें एक्चुअली कोड देना भूल गई थी, तो ठीक है, तो आप लिख लीजिएगा कि जैसे मान लो ए बी हो गया, ठीक है, सेकंड में ए बी सी हो गया, ठीक है, इस तरीके से। तो मैं आपको आंसर बता देती हूँ। तो आप देख सकते हैं डिवीजन ऑफ पावर, तो इसमें आप पहला देख सकते हैं डिवीजन ऑफ पावर फेडरेशन का पार्ट है, yes. Flexibility of the constitution किसमें आता है, यूनिटरी फीचर है, तो उसे क्या कैंसिल कर देते हैं। इंडिपेंडेंट जुडिशरी, येस, फेडरेशन का पार्ट है। इंटीग्रेटेड जुडिशरी आपका यूनिटरी का फीचर, तो आपका आंसर क्या होता है, ए एंड सी, ठीक है। सिक्स्थ क्वेश्चन देखते हैं, which of the fundamental article does not reveal the secular character of the Indian state. तो बहुत से लोगों ने क्वेश्चन पूछा था कि बेसिकली जो सारे आर्टिकल्स दे रखे हैं सेकुलर में तो उसे लर्न करना ज़रूरी है नहीं, तो आप देख सकते हैं इस तरह के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, भले UPSC में इस तरह के आर्टिकल्स या फिर वन लाइनर ना आए, बट आपके अदर एग्जाम्स में पूछे जा सकते हैं, तो आपको याद रखना ज़रूरी है। तो इसका आंसर आपका बेसिकली हो जाता है बी, ठीक है। तो आर्टिकल 17 सेकुलर करेक्टर की बात नहीं करता।
नेक्स्ट है आपका कि जो हमने आइडिया लिबर्टी इक्वालिटी फ्रेटर्निटी कहाँ से लिया, तो फ्रेंच रेवोल्यूशन से लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 8 देखते हैं। तो हमारे इंडिया में जो सेकुलरिज्म है उसके बेसिस पे कौन से स्टेटमेंट से ये बतानी है। पहला, it entail restrict separation of religious from politics, यानी हमने अपने पॉलिटिक्स और अपने रिलीजन को सेपरेट रखा है, ठीक है, बट इसका मतलब ये नहीं है कि गवर्नमेंट रिलीजन के लिए ना करे, तो ये करेक्ट है। दूसरा, it ban party with religious affirmation from contesting election, यानी ऐसी कोई पार्टी जो अपने आप को बोले कि मैं रिलीजियस पार्टी हूँ, तो इस तरह की पार्टीज बेसिकली इलेक्शन में पार्ट नहीं ले सकती, उसे बैन कर दिया जाता है। मतलब आप ये कह के पार्टिसिपेट नहीं कर सकते इलेक्शन में कि आप हिंदू पार्टी हो, ये एक मुस्लिम पार्टी है, सिख पार्टी है, ठीक है, ऐसे नहीं। तो आपका स्टेटमेंट बेसिकली बताना है। तो आपके सेकंड स्टेटमेंट बिल्कुल सही है कि हमने बैन कर रखा है। Third, it grant religious liberty to all community, तो हमने इस तरह की कोई लिबर्टी नहीं दे रखी अपनी कम्युनिटी को, तो थर्ड गलत है। तो आप देख सकते हैं अगर थर्ड गलत है तो डी और सी और ए चले जाता है, तो ऑटोमेटिकली काम का आंसर बी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं ninth, consider the following statement with reference to secularism India. तो एक और स्टेटमेंट है इसके ऊपर। तो इसमें बोला गया है पहला कि सेकुलरिज्म का मतलब है state no recognise religion of state, यानी कि हमने अपने स्टेट का कोई भी रिलीजन रिकॉग्नाइज नहीं किया है कि हम हिंदू रिलीजन है मुस्लिम, तो ऐसा कुछ नहीं है, तो ये करेक्ट है क्योंकि हम मानते हैं कि हम एक डाइवर्स कंट्री है, हमारे हर एक रिलीजन हम फॉलो करते हैं, तो हमारा कोई ऑफिशियल रिलीजन नहीं है। सेकेंड है कि सेकुलरिज्म का मतलब है स्टेट ट्रीट करता है हर एक रिलीजन को इक्वली, येस। नेक्स्ट है सेकुलरिज्म का मतलब है कि स्टेट रेगुलेट करता है रिलेशन जो होते हैं मैन विद गॉड, तो ऐसा कुछ नहीं है, तो आंसर हो जाएगा आपका बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मैच करना है आपको जो शेड्यूल्स दे रखे हैं और उनका कंटेंट। तो 9th schedule किससे रिलेटेड है, लैंड रिफॉर्म से। 10th schedule आपका डिस्क्वालिफिकेशन, 11th schedule panchayat और 6th आपका एडमिनिस्ट्रेशन ट्राइबल एरिया। तो सबसे आपका आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सुप्रीम कोर्ट ने बेसिकली कौन से केस में ऐसे बोला था कि फंडामेंटल राइट और आपका डीपीएसपी जो है बेसिकली एक तरह का बेडरॉक, इनके बीच में बैलेंस होना चाहिए, तो मिनर्वा मिल केस, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आपको मैच करना है फीचर्स उनके रिसोर्सेज से, तो इसमें भी ऑप्शंस देना मैं भूल गई, तो आप कर लीजिएगा। मैं आपको आंसर बता देती हूँ। इमरजेंसी प्रोविजन आपका गवर्नमेंट ऑफ इंडिया 95 है, रूल ऑफ लॉ आपका है basically Britain, process for amendment of the constitution आपका है South Africa, advisory jurisdiction supreme court आपका कनाडा है, जॉइंट सिटिंग जो है बेसिकली आपका ऑस्ट्रेलिया, और suspension of fundamental right during emergency आपका है जर्मनी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following feature is not the following is not a silent feature of the constitution का पार्ट नहीं है, ठीक है। तो हम देख सकते हैं पहला फीचर है written constitution and supremacy of the constitution, तो हमारा फीचर साइलेंट फीचर कॉन्स्टिट्यूशन का ही बोलता है। दूसरा हमारे क्वाजी फेडरल माना जाता है स्ट्रक्चर को, पूरी तरह फेडरल नहीं है, पूरी तरह यूनिटरी नहीं है, क्वाजी फेडरल है। नेक्स्ट है कमिटेड जुडिशरी, ऐसा कुछ फीचर नहीं है। डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर यस है, तो आंसर आपका क्या हो जाएगा सी, क्योंकि आपको पूछा कौन सा फीचर नहीं है, ठीक है। एंड then आपका यहाँ पे सारे MCQs खत्म होते हैं एंड आप सभी ने MCQs का आंसर बहुत अच्छे से दिया था। एंड मेंस का एक क्वेश्चन था जो मैंने दिया था कि how Indian secularism is different from the concept of western secularism, जिसका आंसर आप सभी ने बहुत अच्छे से दिया था। एंड उसको मैं अभी यहाँ पे डिस्कस नहीं करना चाहती because already detail में मैंने इसको अच्छे से आपको वीडियो के अंदर आपको मैंने समझा दिया है। फिर भी आपको समझ नहीं आएगा तो आप पर्सनली मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपको पर्सनली आंसर कर दूँगी। एंड बाकी और कोई भी चीज़ डाउट हो तो आप बेसिकली पूछिएगा। एंड PDF चाहिए इसकी तो आप टेलीग्राम के ऑफिशियल चैनल है iqtab official, वहाँ पे जाके आप इसे ज्वाइन करके यहाँ पे जितनी PDF से आप ले सकते हैं। एंड कैसा लगा आप इसको बताइएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, लोगों से शेयर कीजिए, सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thanks for watching.